मैंने आपसे बोला था कि मैं आपको एक बहुत ही अच्छा जो है मौक टेस्ट प्रोवाइड करूंगा करेंट अफैर का ठीक है तो यह कोश्चन आपके लिए इतने इंपॉर्टेंट यह समझ लेजे क्यूंकि ऐसे ही कोश्चन आपके एक्जाम में पूछे जाते है और लग वीडियो में आपको प्रवाइड किये हैं तो यह मौक टेस्ट के रूप में वीडियो है यह आपके लिए काफी यूसपल इसलिए होते हैं क्यूंकि इससे आपको थोड़ा सी माइंड वर्क करता है जिसे कोश्चन आपको याद रह जाते ठीक है तो मौक टेस्ट है बहुत अच्छे से दीजी हर एक कोशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टन है खासकर जो रेलवे वाले हैं और अभी जो वीडियो के एक्जाम होंगे इन सब के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टन है ठीक है तो पूरा समले जी निचोड है जो भी बहुत अच्छे कोशन रहें इस सा फस्ट कोशन कहीं कि हाल ही में किस भारती राज ने नीम के पेड इवं काले हिरन को करमसा अपने राजिकी व्रच इवं पशुओभोसित किया है ठीक है तो अच्छा कोशन बताई इसका अंसर क्या है कि हाल ही में किस भारती राज ने नीम के पेड एवं काले हिरन को क्या क्रमसा अपना राजी की व्रच एवं पशु घोसित किया है तो किस ने घोसित किया है तो याद केगा ये किया है आंध प्रदेश ने ठीक है याद के हुए FIFA World Cup पे प्रत्दम बाण किस देश ने भाग लिया ज़ुँ आज च्ज़का है अच्छा कोशेν क्या है कि हाल ही के एक सर्वे के मताबिक भारत में सबसे प्राण घहत गह तक वाईरस है वाइरस किसका है। सबसे प्राण घहत किसका है देखे आपके options आपको दिख रहे है AIDS, Cancer, Hydrophobia या इनमें से सभी तो यहाँ देखेगा यहाँ पर जो correct answer है यहाँ पर है Hydrophobia जिसको हिंदी में बोलते हैं Rabies ठीक है भारत के अंदर सबसे ज़्यादा प्राण घातक वारस अगर जो सामने काटने से होती है और सिर्फ कुट्टे के काटने से नहीं अगर उसका नाखून भी लग जाता है आपको तो भी आपको Rabies हो सकता है ठीक है तो अगर ऐसा कभी कोई लक्षण नजर आए अगर आपको किसी कुट्टे ने काट लिया या कोई नाखून लगया तो तुरंद वैक्सिनेशन कराईए किसी प्रेकार की जाड़ पुक से दूर रही है ठीक है क्योंकि वैक्सिनेशन ही इस बिमारी का इलाज है क्योंकि इसका जो पेसंट रेबीस हो जाने के बाद उसका कोई इलाज नहीं है 10 से 15 दिन के अंदर जो वैक्ति हो मर जाता है कभी कभी तो 5 और 2 दिन के अंदर भी मर जाता ठीक है तो सबसे ज़्यादा प्राण घातक वारस के रूप में नजर आ रहा है इससे में हाइडरोफोबिया तो जितना ज़्यादा हो सके ऐसे कुतों से बचे और अगर कभी कुछ ऐसा नाखू लगा या कोई कटा लगा होता है काट लेता है कुता तो तुरंद वैक्सिनेशन कराईए किसी भी प्रेकार की जाड़ बुक से दूर रही है ठीक है चले ठीक है कि हाल ही में किस भारती राज के मुख मंत्री ने अपने पद से स्तीफा दे दिया मोस्ट पॉपलर कोईशन था काफी घमासान मची थी मीडिया में ठीक है तो बताए इसका अंसर क्या है कि हाल ही में किस भारती राज के मुख मंत्री ने अपने पद से स्तीफा दे दिया तो यहाँ देखेगा यह दिया था महभूबा मुस्ती ने जो की चमू एवं कश्मीर की थी ठीक है ने इस कोशन कि आपका कि सिलांग को स्मार्ट सेटी के तहत चुने जाने पर अब कितने स्मार्ट सेटी सहर चुने जा चुके है तो आपको क्या याद देखना है कि लास्ट कौन चुना गया है सिलांग ठीक है पूछा जा सकता है यह कोशन कि स्मार्ट सेटी के तहत लास्ट सहर कौन सा चुना गया था तो याद देखेगा वो सिलांग है और कितने स्मार्ट सेटी अब हो गया है टोटल चुने जा चुके हैं तो याद है कि का टोटल अब हो चुके हैं 100 ठीक है और इसी में आप क्या है जो भी इनकी अधार बुस अन्रचनाव में चेंजस किये जाएंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या है टोटल 100 चुने जाने ते लास्ट कौन सा सिलांग है तो आपको जाधा जो विजेता टेम रहे वो रहे आपकी ब्राजील ठीक है नैस कोशन क्या है कि दुनिया का सबसे सूपर कंपियूटर सम्मिट किस देश का है काफ इस एच्छा कोशन क्या है कि हाल ही में संपन हुए विस्व परियावरंड दिवस का जो आयोजक देश कौन ता कहां पर हुआ आयोजन विस्व परियावरंड दिवस का ठीक है तो बताई इसका करेक्टर अंसर पांस जुन को मनाया जाता है प्रतेक वर्स विस्व परियावरंड दिवस तो इसका जो ब्रड कब 2018 में सरवाथी गोल किस ने किया है है एक रिकेन ने किया है और यह किस देश के यह पूला जा रहा है ठीक है यह किस देश के लिए खेलते हैं यह तो पताई इसके करेक्टर-Answer तो यार की यह हैं इंग्लेंड के ठीक है देश्ट कोिशन के दो हजर अठारा में संपन हुए परिया वरेंड की थीम क्या थी काफ्यचा कुश्चन अभी मैंने आपको बताया कि कहां संपन हुए यह आपके संपन होए भारत के अंदर और इसकी जो थीम क्या थी इस बार यह प्लास्टिक पॉलिशन यानि प्लास्टिक के पॉलिशन को खत्म किया जाए और इसी करेंट के मोस्टली जो राज है वह अपने राज के अंदर पॉली थी जो बैंड करते जा रहे ठीक है तो यह चीज आपको याद अखना है ठीक है नेस्ट कोशन क्या कि हाल ही में संपन लूपम खेर जी को ठीक है अप्रैल में संपन हुए कॉमंध वेल्ट खेलो में सरवाधिक पदक जीते यह चीज याद है कि आपका फीपा से कोशन ना बने बट आपका कॉमंध वेल्ट गेम से जरूर्ट कोशन बनेगा क्योंकि यह तोड़ा सी ओल्ड भी हो चुका है और यहां से कोशन बननी की उम्मीद बहुत रहेगी ठीक है तो कोशन के आए कि अप्रैल में संपन हुए कॉमंध वेल्ट हेलो में सरवाधिक पदक किसने जीते हैं यानि इस बार फर्स्ट नंबर की टीम कौन सी रही है तो याद रखेगा यह रही है और भारत की बात करी जा तो भारत इस वार क्या थार्ड नंबर पे ठीक है नेस कोशन क्या कि अप्रैल में संपन हो गये । भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं या याद की कॉमंध फेल्ध गेम हो में जो कहे भारत कितने पदक जीते इस वर पूरा रिवाइस करा दूंगा मैं आपको पूरे मदद 6 महिने की समझ लीज़े जो मोस्ट आएंपी कोश्चन पूरा रिवाइस है इस वीडियो में तो बहुत अच्छे सी याद रखे क्या है कि अप्रेल में संपन हुए कॉमेंद वेल खेलो में जो भारत ने कुल पदक जीते जीत 66 ठीक है नेश कोशन क्या कि गोबर्धन योजना किस भारती राज से संबंदित है काफी रही थी सुरक्यों में ये योजना क्या है कि गोबर्धन योजना किस भारती राज से संबंदित है मि-स प्रॉम की इंग पॉस्र करके आंसर बीड़ो्ट कर लिख सकते हैं वीडियो तोड़े से तेज चेले क्योंकि आपका भी बहुत अनमोल है अर्धी समर बरबात बिल्कुल नहीं करना है ठीक है और बहुत अच्छे कोशन है आपको रिवाइस कराए जा रहे हैं क्या है कि हाल ही में किस भारती राज को सरवादिक फिल्म अनुकूलन राज घोशित किया गया है तो यहां देखेगा यह क्या गया है मध्ध प्रदेश को ठीक है जून में जारी आकड़ों के अनुसार भारत की जीडीपी दर कितनी रही बहुत हिट कोशन याद देखेगा बहुत ज़्यदा सौकिंग निउस थी इस बार की य में जारी आकड़ों के अनुसार भारत की जीडीपी दर कितनी रही तो यारज एक जून में जारी आकड़ों के साथ जो जीडीपी दे रहे यह 7.7 रही और यह पुरे विश्व में सबसे अधिक थी ठीक तो यह भी चीज आपको याद रखनी है ठीक है नेस्ड कोशन के एक कि होट लाइन सेवा का प्रारम किन दो देशों के बीज किया गया है तो यहां रिख़ेगा यह किया गया भारत एवं चीन के बीज ठीक है नश कोशन के वनस्पति विज्ञान का सरवाधिक प्रतिष्टित पुरुसकार लिन नियम पुरुसकार हाल ही में प्रत्थम बार किस भारति ने जीताया नि मुगशन कहा같ी के का मल जीत बाबां जीता थीक है नश कोशन क्या कि सम मुख भास किंस्टित हिंदी सहितिकार का हाल ही में दिदन हो गया आप से अगर करण्ड पूच़ा रहा है तो करेंड का ही आंसर आप देंगे याद रिखे तो क्या पूछा जा रहा है कि ग्यान पिट से सम्मानित है यह स्री के पुरुषकार दिया जाता है साहित के लिए और सम्मानित थे यह और इनका हाल ही में निधन हो गया तो इनका नाम पूछा जा रहा है यह क्या नाम है इनका तो यारके केदार ना सिंग जी का ठीक है यारके का अच्छा कोशन है ने इस कोशन क्या है कि मोहन पुरा बान परियोजिना हाल ही में प्रधान मंति नरेन मोधी जी ने किस भाती राज में जो स्टाइड की गई है तो बहुत अच्छे कोशन सकता है कि मोहन पुरा बान परियोजिना कहां की है या आप से भी पूछा जा सकता है कि मोहन पुरा बान परियोजिना का जो उद्गाटन किस ने किया तो आप से यह सब कुछ कोशन जो है पूछ जा सकते हैं तो आपको याद रखना है तो याद केगा जो मोहन पूरा बांध परियोज जुना है यह आपका मद्ध प्रदेश में और इसका उद्गाटन किस नहीं किया है यह किया है प्रदाहन मंतिर नरेंद मोदी जी ने ठीक है नेश कोशन कहा कि नीती आयोकद्वरा सुरू की गए डिजिटल आर्थ व्यवस्त का मोटिव पूछा जा रहा है तो यह यह आपका है उप्यूक्त सभी यानि विज्ञान और प्राधोगी विकास क्रतिम बुद्धी मत्ता और डिजिटल उत्पादन ठीक है नेश कोशन क्या कि हाल ही में किन दो भारती राज में जो है पॉली थिम पूर्ण रूप से प्रत करना है इनको तो लगबग इस मुहिम पे भारती राज जो है साथ दे रहे है ठीक है तो दो भारती राज जो पॉली थिन पूर्ण रूप से बंद कर दी और मोस्ली अब बहुत सारे लोगों ने बंद कर दी उत्रा खंड में वह जल्दी बंद हो गई है तो अभी यहां का जो करेक्टर आंसर आपका होगा यह होगा आपका यह महाराश्ट और उत्तर प्रदेश ठीक है काफि अच्छा कोशन यह भी है कि हाल ही में लाइफ आई पाई का सफल परिछंड किस आई आई टी सनसान ने किया है जो बहारत के किस रोक के लिए वैक्सिन की मंजूरी दे द अंगट है ने इसके लिए मंजूरी दे दिये तो इस वैक्सीन कॉंस किस रोक की वैक्सीन है यह बताई इसका अंजर व्रज प्रहार जो है भारत और किस देश के साथ जो भारत का संयुक्त सैन अभ्यास है तो यह रहा है कि व्रज प्रहार जो है यह यूएसे के साथ था भारत का संयुक्त सैन अभ्यास ठीक है नेस कुशन है मिसाइल अगनी 5 का जन्वरी में सफल परिक्षन कहां से किया गया का किया गया इसका सफ़ल परिक्षन तो यह रहुट है अब्दूल कलाम अजवाद दीब जो कि कहां पड़ता है ओडिशा में ठीक वहां से इसका ओडिशा का यह दो पे और यहां से सफल प्रडिक्षन किया गया इस मिसाल का ठीक है नज को मित्र सक्ति संयुखतो अभ्यास भारत का किस देश के साथ संयुक्त अभ्यास अभ्यास इक सेना अभ्यास पूछे जाते हैं अक्सार ठीक है और जितने भी हमने कोसिस करें यहां पर आपको प्रवाइड करानी की और मेरा स्पेसली वीडियो पढ़ा हुआ है संयुक्त सेना अभ्यास का तो आप उससे देख सकते हैं मैं लिंक दे दूंगा इस वीडियो के नीचे तो यहां रहेगा मित्र सकती किसके साथ है भारत का तो यह है श्री लंका के साथ ठीक है नेस्ट कोशन के पांचवा यस चोप्ला मेमोरियल पुरिशकर किस भारती गाईका को दिया गया है तो यहां रहेगा यह दिया गया आशा भोसले जी को ठीक है नेस्ट कोशन के दो हजर 18 का पदम विभूषण पुरुष्कार दिया गया है इन तीनों को intimate याद रखेगा कि इस वर्ष किस से के noble पुरुषकार नहीं दिये गए तो यह कोशन बहुत सारे एक्जाम में पूछ गया है तो याद दिखेगा कि इस वर्ष जो किस छेतिकां noble पुरुषकार नहीं दिये गए है तो यहां देखेगा यह नहीं दिया गया है साहित का ठीके नैश कोशन कहा कि 29 जनवरी 2018 को उत्करश्ट जो सांसत पुरुषकार से सम्मानित किया गया है किसे किया गया है बताइए नजमा हे पितुल्ला को भी क्या है हुकुम देव नराण यादो यानि तीनों कोई किया गया है इस सांसित पुरुषकार से संभाने ठीक है नेश कोईशन क्या है कि हाल ही में प्रकासित एक आकडो के अनुशार भारत का भारत जो दुनिया का छटा सबसे अमीर देश है इस लेशन में प्रथम इस्तान किसका था काफी अच्छा कोईशन है कि क्या है कि भारत दुनिया में छटा सबसे अमिर देश बन चुका है तो ये आपको पॉइंट याद रखना पड़ेगा और ये एक हाल कही आकड़े है लेकिन इस लेश्ट में सबसे फस्ट देश कौन सा है ये पूछा जारा आपसे तो ये है आपका अमेरिका ठीके नेश कोईशन क्या है कि हाल ही में जारी आकड़ों के अनुसर भारत का सबसे प्रदूशी सहर कौन सा है साइद ये चार में नगर होता तो आप इसको दिल्ली करेक्ट करते है लेकिन अब हाल का ही पूछा जा रहा है तो या देखेगा ये आपका एक कानपुर नगर नेश कोईशन क्या है कि देश का पहला रख्षा कॉरिडर खोला गया काफेचा कोईशन कई बार पूछा के एक्जाम में कि देश का पहला रख्षा कॉरिडर कहां खोला गया है तो या रख्षा का ये खोला गया आपका तमिल नाडू के अंदर ठीक है नेश कोईशन क्या कि वर्षा का पानी च्छत पर जमा कर इसका प्रयोग लेने के लिए इसकीम लॉंच की गई है कहां पर की गई है बताइए ये भी कोईशन के जिगा पूछे जा चुके है वर्षया का पानी क्या है जो रेन वाटर इसको आप च्छत पर जमा करके फिसका राइक्लिन इसका मदद यूज किया जाएगा तो यह जो लॉंच इसकी में कहां पर की गई है तो यह याद एक है कि हाल ही में एक रिपोर्ट के नुसर भारत के किस राज में हातियों की संक्या सरवादिक है का पेच्छा कोशन ये भी है क्या बोला जा रहा है कि हातियों की संक्या किस भारती राज में सरवादिक है और यह भी हाल की ही रिपोर्ट है तो यह आपको याद क्या रखना है का सफल परिक्शन किया गया है ठीक है और इस उपग्रह का नाम याद रखेगा कहां से किया गय यह बोला जा रहा है तो यह किया गया शृहरी हरी कोटा से ठीक है थ guiding क्या हानी में हमंद कोटा बंदर ईया का विस चो यह नहीं दूसरी देश को सॉब दीन तो कि Warikh कि हम मन टोटा जो बंदर गाई चीन को इन्होंने सौब दिया ठीक है नेस्ट कोशन क्या कि नई दिल्ली से सियालदा चलने वाली देश की पहली सोड़ा राजधानी ट्रेन की सुरवात कि स्तिति को की गई देखे यह आपके लिए रेलवे स्पेसल है तो यहां से कोशन बन सक क्ले के सिनेमा घरों में राष्रगान की अनिवारता को किस स्थिति को कट्म कर दिया घ्या ठीक है आप मुऊवी देखने का नगें था तो आपने देखा होगा कि वहां पर सिनेमा हॉल में राष्ट इगान जो कंपलसरी हो गया था बजाना लेकिन अब यह जो अनिवारता इसको खत्म कर दिये अब जो चाहे बजाना वो बजा सकता जो नहीं चाहे था वो नहीं बजा सकता मतलब कोई यह नोटिस नहीं किसी के प पता है क्या बोला जा रहा है भारत में पहली ड्राइवरलेस मेट्रो का परिचालन कि स्तिद्धी को किया गया क्या है कि 25 दिसंबर 2017 से किया गया ठीक है नेश कोशन कहा कि हाल ही में किस कंपनी को चार अरब रुपए का नुकसान जहलना पड़ा काफी पॉपलर साइट है लगबख लोग यूज करते हैं तो किस कौन सी कंपनी है तो यारे कि आप फेस्बुक को है जो चार अरब का जो ठीक है नेश कोशन कहा कि हाल ही में किस कंपनी द्वारा जो गलत विग्यापन एवं धन विरोधी नारे को लेकर कुछ विसेश अकाउंट को बंद किये गया यानि मतब कावती सक्ती दिखाए इन्होंने जो ऐसा काम कर रहे हैं धर्म विरोधी नारे लगा रहे हैं या फिर कुछ ऐसे काम कर रहे हैं जो गलत है मतब समाज के लिए तो आप इनके अकाउंट को क्या क्या ब्लॉक कर दिया गया था तो यह किस मतब एक किस की मुहीम थी यह मतब किस अकाउंट्स की यानि किस सोचल साइस्ट की मुहीम थी तो यह इन्स्टाग्राम की मुहीम थी इस्ट तो आपका क्या राय अभी बताइएगा ठीक है नेश कोशन गए महिलाओं एवं बाल विकास मंतराले ने महिलाओं की सुरच्छा के लिए एवं उनके सकती करण को बढ़ावा देने के लिए किस टेक कंपनी के साथ समझोते किया है यह भी काफे अचा कोशन है किस टेक कंपनी शुरू किया गया इसका ओध्गाटन किया गया जो किस ने किया बताईए तो यारे किया यह क्या है नरेंद मोदी जी ने ठीक है नेश कोशन क्या कि हाली में एक आकड़ो के अनुसार दुनिया के तीसरे सबसे प्रशिद नेता कौन है काफे अचा कोशन काफे सुरक्यों र वे सबसें ठीक है याद देखिएगा नेश कोशन किया कि फेस्बुक के सरवे के अनुसार भारत में फेस्बुक सबसे प्रशिद नेता कौन है यह वी कोशन पूछा गया काफे सुरक्यों में यह नेता कौन है तो या दखिएगा यह उत्तर प्रदेश के योगी और यह Facebook पर सबसे प्रशित नेताहों में से एक है तिए नेस्ट्ट क्या है कि हाल ही में इंद्रागांधि सांती पुरुस्कार से सम्भानित किया गया तो किसे किया गया है कि यह किया गया है Dr. Manmohan Shingghy को तिक है नेस्ट क्pellश्टा का है । क्या है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड नंबेश्टर कॉछिशन बनते हैं आप लोगों के ठीक है एक इस पेशल वीडियो है मेरी मैं उसका लिंक देदूँगा वह भी देख लिजएगा आप यहां से कोशन बनते हैं तो क्या है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड का है महिला रोबर्ट सोफिया को अपने देश की नागरिकता प्राप्त करने वाला देश कौन है यानि अपने देश की नागरिकता प्रदान कर दिये एक रोबर्ट को रोबर्ट कर नाम का है सोफिया तो आपको इस सब चीज याद रखनी है तो किसने प्रदान किये अपने सोनिक मिसाल की तरह विक्सित की गई सिंगर कौन सा इन ऐना पाराण सा घ्रार swim का पहला तैरने वाला प्रमानुस एंद्र खोला गया क्या है विश्व का पहला तैरने वाला पर्मानु संयंत्र खोला गया है तो देखी ये खोला गया है रूस के अंदर ठीक है नेश कोशन का कि हाल ही में एक आकड़े के अनुसर किस देश के लोग भारती नागरिकता लेने के लिए सबसे आगे है यानि भारती नागरिकता लेने के लिए बहुत ज़्यादा आगे हैं और सबसे ज़्यादा लेते हैं किस देश के नागरिक तो यह हैं बांगला देश के ठीक है नेस्ट कोशन क्या है कि ग्लोबल वीमेंस लीडर्शिप अवर्ट हाली ही में किसने हासिल किया काफेचा कोशन यह भी है कि ग्लोबल वीमेंस लीडर्शिप अवर्ट हाली में किसने हासिल चू किया है तो यहार रहकर कि किया है शेख हसीना जी ने ठीक है नेस्ट कोशन क्या कि हाल ही में तरल क्लोरिन लाइसंस प्राप्त करने वाला भारती राज बना किस ने प्राप्तिकल लिया किस भारती राज ने कि में किया गया ठीक है यह नेपाल कि लुबिनी में किया गया था थीक है तो याद रहे गाएं सम्मेलन जो है अंतनास्टी ठीक है नेश का कि हाल ही में क्रिष्ण मुराली को किस राजी के उचितम नियाले के मुख नियाद इसके रूप में नियुक्त किया है तो किस राजी के बताईए तो यह रखे कि पंजाब एवं हरियाना दोनों की ठीक है याद एक अच्छा कोशन का कि हाल ही में एक आकड़ों के अनुसार दुनिया की सबसे गरीब जनसंख्या निवास करती है कहां पर करती है बताईए दुनिया की सबसे गरीब जनसंख्या तो यार एक नाइज वीरिया में क्या दुनिया की सबसे गरीब जनसंख्या कहा निवास करती है यह इस कुछन के हाल ही में संपन में फीफा वर्ल्ड कप में विजेता टीम कौन रही फ्रांस यह आपको यह याद रहना है कि जो विजेता टीम कोने फ्रांस है और इसने किसके रहाए वावाटि यह वीरिया किस भारति राज्में प्रत्रम प्रतम इस्तान रखा़ कि यह कचरा होता है क्या जैसे computer है आपके mobile phone है laptop जो कुछ भी है यह सब इक चरा में आते यानि इनके उत्पादन में जो प्रत्थम स्थान किसने रखा यानि जो wasted material होते हैं खराब phone खराब laptop खराब आपके जितने भी वायर हैं जो कुछ भी है सब कुछ यह एक चरा में आते हैं तो इसमें प्रत्थम स्थान के से नमत भारती राज ने प्राप्ति किया है सबसे ज़्यादा यानि इनके क्या होता है तो यह है आपका महराज्ट ठीक है नेस कोशन क्या है कि हाल ही में संपन हुए फीफा वर्ल्ड कप का कौन सा संस् संभेषी किस संभडित बहुत एट रहा तो यह कोश्ण करते कांगड़ी ग्राम जोती योजना के तहेत रोशन होने वाला भारत का अंतिम गाउं कौन था काफ़ अच्छा कोशन क्या है दीन दयाल ग्राम जोती योजना के तहद रोशन होने वाला भारत का अंतिम गाउं कौन सा था यह पूछा जा रहा है तो अपने करेक्टर अंसर को बताईए तो यह रहा है यह था आपका लिशांक जो न्यों हो मडिपुर का आके माडिपुर का chill कि हाल ही देश के पहले राश्टी खेल विस विद्ध्याले Ess TON कहां रखी गई यह इस का पहला संस्कृत कि बच्चोכे लिए हैपिनेस पार्ट क्रम की सुरुआत की यानि ऐस भारती सहर राज्य में कि कि गई बताये तो यह रखे कर ये खिए न्यू डैली के इंदर, ठीक है, ята, भचोंसे मरिन स्कूल को परेट प्रवस्वाद में लेंगे पहले उनका ठीका करण होगा, तो यह किस भारती राज में अनिवार हो गया है? तो यारे Environ के अंदर ठीक है रहां पर किया गए आपका तीक राइवी इसीया शिकर्ज व्मेलन का हई ज्यक्न किया गए मैं जल्ण है जो निरमाण का रहा तो इस मैं रहा है तुका रहिए पो आरे लीत अब का कॉच्छनלא क्या है कि यह बनेगा आपका उडिशा के अंदर ठीक है कि हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसर किस भारती राज में नवजास शिश्वों की मृत्ति दर सरवाधिक है किस भारती राज के अंदर दर बहर KerryAs. काफेच कोशन, हाल ही में निक्की एशिया पुरुषकार से सम्मानिद किया गया है तो यह किया है DOCTOR विंदेश्वर पाठक जी को ठीक है नस कोशन किया है पौधा गिरी अभ्यान संबंदित है या रहिखे क्या है पौधा गिरी अब्ञान सम्वंदित कौन है तो इनमे जो आपके मुक मंदियों के नाम दीये है तो बताए कहा का ये अब्यान है और या रहिखे क्या ये इसका हणी है क्रिकेट के सबी प्रारूपों से सन्यास लेने की घोशणनHay की किसने की विव बताई इसका अंसर हालही में क्रिकट के सभी प्रारूपों से सन्यास लेने की खोष्णा की है तो यालutar कैं यह कहां मत कैetics हालही में रीता भाहदुरु llite कि ऐधा भाधुरी जो है किस जो नीधान हो गया इंका यह कहां किस से संब्धें थी ति यह सबसे बड़े एक्सप्रेस वे का निर्माट प्रस्तावीत है यानि कहां पर देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेस वे बनेगा तो या रखेगा यह उत्तर प्रदेश से बनेगा ठीक है निर्श कोशन कहा कि हाल ही में भारत के दौरे पर आये राष्ट पती मून जे इन किस देश के राष्ट पती है तो यह कोशन बनता है अच्छा बताई इसका करेका अंसर राष्ट पती के नाम या रखेगा मून जे इन यह भारत दौरा पर आये थे तो इसका करेकर अंसर किया दक्ष्ण कोरिया की राष्ट पती थे ठीक है निर्श कोशन कहा कि हाल ही में स्मार्ट सिटी ऑवर्ट किस ने जीता बताई इसका करेकर अंसर कि हाल ही में स्मार्ट सिटी ऑवर्ट जीता है तो यह रखेगा यह जीता है सूरत ने ठीक है नेस कोशन का हाल ही में एक रिपोर्ट के नुसर भालत का सबसे स्वच्छ सहर कौन सा है स्वच्छता पर अच्छा द्यान दीजेगा क्योंकि प्रिदान मंति नरेन बोदी जी के काफी यह ड्रीम प्रोजेक्ट रहे हैं और सेंटल गौर्ण्मेंट का जो अगर एक्जाम है तो वहाँ पर इनसे कोशन बनने की बहुत उम्मीद रहेगी ठीक है तो यहां देखेग उत्तर प्रिदेश के वरानसी में क्या गटीक है अप्रेंड में संपन घृक है भारत ने कृतने सउओंध जिते हैं यानि sovereign पτεंग जीते हैं भारतने तो उसकी क्या संख्या रही इस बार अब ही मैंने आपको बताया 66 पदक जीते हैं इन्होंने ठीक है तो इसमें 26 पदक जो है यह नोंने स्वन जीते हैं ठीक है याद रखेगा नेस्ट कोशन क्या है कि अप्रैल में संपन हुए कॉमन वेल्थ खेलों में भारत ने किस प्रतियोगते में सरवाधिक पदक जीते हैं नेस्ट कोशन कैके नेर्मल भारत अभ्यान की जो ब्राऑंड अहां मताये बहुत अच्छा कोशिषन ऑबिस कि नेर्मल भारत अभ्यान की तो संय शैने अंभ्या से हारी माँ सकती ठीक है तो यह रखे गई यह आपका है मालेशिया के साथ नेस्ट कोशन क्या है कि जस्टिक्स दीपक मिश्रा के खिलाब कांग्रेश के महावियोग के प्रस्ताव के नोटीस को ना मंजूर किस ने कर दिया तो आपको क्या याद रखना है कि आपके जो मुख न के लाई गयती कॉंग्रेश के दोवारा जो जिसका जो प्रस्ताव है यह किस ने ना मंजूर कर दिया यह पूछा जा रहा है तो तो कॉन सा है पता यह कि यह है आपका कारंग ठीक है कि हाल ही में किस भारती राज में सभी सरकारी नौकरियों के लिए डोप टेस्ट अनिवार कर दिया गया है काफे च्छा कोश्य ने याद रखिएगा देखे डोप होता क्या है देखे जैसे कि जो लोग ड्रेक्स लेते हैं जिन ठीक है तो इस जो और दिया है तो यह किया है पंजाब में ठीक है आपने मूवी देखिए उर्टा पंजाब उसमें भी यह सब कुछ दिखाया गया था ठीक है यह बहुत कुछ बढ़ता जा रहा है पंजाब की अंदर तो इस करण क्या है कि सभी सरकारी नौकरी में कोई भी पदोसर कारी नौकरी का ठीक है वहाँ पर डोब टेस्ट जो है वह अनिवार कर दिया गया ठीक है नेश कोशन क्या है कि महिलाओं की सुरच्छा के लिए दुरगा शक्ति मोबाइल एप हाली में किस भारती राज ने लॉंच किया है काफेचा कोशन है कि दुरगा शक्ति महिलाओं की सुरच्छा के लिए सकती करण के लिए एक एप है और यहां देखेगा कि अगर 2011 की जनगलना की अनुसार देखला जाए तो सबसे विरल जो महिलाओं की यानि लड़कियों बच्चियों की संके सबसे खराब है यहीं पर हर्याना में ठीक है तो इसी करण यह क्य कंदेशन कहा है कि पूर्ल रूप से सौर उर्जा से संचालित रेलए स्टेशन बचेशन कहंक Bell है यानि पून रूप से क्या है अब सौर उर्जा यानि सौर उर्जा चलने लगाये यह रेलवे Ev Teams भारतका क्म सा पहला स्टेशन एटीक है तो बताए कौन हमकर PREENCUSSoich सीमा दर्शन परियोजना कि भारती रास सम्बंदित है दो दिजिया रखेका कि सीमा इसे आपकी मद्द प्रदेश की ठीके छालीन में भारत कि किस परोसी देश को ग्रेए long इया तो होगा ठीक всегда gray list में सामिल किया है तो एक पढ़ोसी देश भारत का उसको इस list में सामिल किया गया है तो वह किया गया है पाकिस्तान को फिर कि खान पहरी आप किसकी चोरी में से बचने के लिए लूँच किया गया है किया है एक की नाम यार्ष कैया है खान पहरी ठीक है और किसकी चोरी से बचने के लिए इस APP को लॉंच किया गए हाली में ही कोईला चोरी से ठीक है नेशन कोशन का है पानी बचाओ पैसा बचाओ योजना संबंदीत है यानि यह योजना कहा स्टायर की गई यह पाणी कोशन याठ के क्या है के विजय कोमार को किस भारती राज का राजिपाल SME इसके रहें के तो और के यह क्या गया है Spre небольш को डिके नैस कोउसन क्या कि अरजीत बाश्यू को हाली में किस बैंक का प्रवंद्थक निरदेशक चुना गया है तो कौन सा बैंक है यह आपका है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किस देश ने राष्ट यह मानवा अधिकार परिसे से बाहर होने की घोश्रां किये काफी अच्छा कोशन है यार बहुत ज्यादा मतलब सुर्क्यों में भी रहा क्या है कि किस देश ने राष्ट मानवा अधिकार परिसे से बाहर होने की घोश्रां कर दिये तो यार कि यह कर दिये अमेरिका ने ठीक है नेस कोशन किया कि हाल ही में किस देश ने धनुस तोप विक्सित किया है कि क्या है तो किस ने विक्सित किये तो यह कि यह आपके भारत ने ठीक है नेस कोशन किया आपके जोधपूर से बांदरा तक चलने वाली मतब कौन से ट्रेंज सेवा शुरू की गई अभी ठीक है कहां से कहां तो चलेगी जोद्पू से बांदरा तक ठीक है बताईए तो इस ट्रेंज सेवा का जो नाम क्या ये है हम सफर ठीक है नेस्ट कोशन क्या है कि प्रोफेशर गडेशी लाल को हाल ही में किस भारती राजी का राजपाल चुना गया है काफ़े अच्छा कोशन ये भी है क्या नाम ये रखेगा प्रोफेशर गडेशी लाल तो यार रखेगा इन्हें जो राजपाल चुना गया ये चुना गया उडीशा राजी का ठीक है डीकरम मडिक किशोर हवाई अड्डा किस एरपोर्ट का मदल कर किया गया है क्या है कि सुरू कि अगर तला का हवाई अड्डा इसको नाम मुवाइल एप हाल यह किस भारती राज ने स्टाइट किया क्या है हुश मिद्र तो यह इस घॉश्ट किया है तो यह रहा है यह cats राजनह राज संबंदित है अगलेया रेखिए और किया नहीं सिलीकाव्य राज़ता न है प्रदेस से राश्टी रजिस्टर का पहला मौशरदा हाल ही में किस भारती राजी प्रकाशित किया है अगर पूशा जाए जो बिला भारती राजी कौन सा था न॥ा था नेस्ट कुशन का है महिला स्टाफ होने के करेंट किस रेलवे स्टेशन को लिंफा बुक आफ रिकॉर्ड में शामिल किया गया यानि टोटली महिला स्टाफ था इस रेलवे स्टेशन का इस करेंट से क्या लिंफा बुक आफ रिकॉर्ड में सामिल के लिया गया तो ये है आपका माटूंगा रेलवे स्टेशन ठीक है नेश कुशन का किशानों को निश्चुल के बिजली देने वाला पहला भारती राज बना काफी अच्छा कोशन किशानों को निश्चुल के बिजली देने वाला पहला भारती राज बना है यह आपका बना है तेलंगाना ठीक है नेश कुशन का हाई कोट से सीधे नियाय देश के रूप में नियुक्त की जाने वाली भारत की पहली महिला वकील कौन है बहुत अच्छा कोशन है बहुत अच्छा याद एक हाई कोट से सीधा नियाय देश के रूप में नियुक्त की ज यानि इस बर आइपल किसने जीता बहुत इजी कोशन है लगबक लोगों क्या आता होगा आइपल प्रेमियों को तो भाई जरूर आता होगा तो यह सूपर कि जीता है ठीक है और यहाँ देखे का यह साल के लिए बैंड ती और इसी साल जो आप सी हुई है और इससा ने कहा कैकि खिता जीत लिया ठीक है तो यहां रहेगा कि स्कूर्षन काहिए हाल ही में किस देश ने अनुटे चाह प्रटिस के पास मानाव Tibet मानो सूचनदर खोला यानि मौसम आ थो यानि प्रगिए प्रदेश जा रहा हुआ है कि तुछ या यह खोला घए चीनं को याद मिखा सिर्ड्र बात्रकोरत como super computer प्रथापित किया कहां पर किया तो आपको याद करें रहना भारत के सबसे सूपर कंप्यूटर कौन सा है ठीक है और स्थापित कहां किया गया है कि यह महाराश्ट में इस्थापित किया और यह मौसम समंदि जो घटना यह उनके आख़णों को जूटाता है ठीक है तो चीज़ को यहाद रखे गा ने इसकूर्शन का रहा है प्रत्म प्रवासी सांसर सम्मेलन जो आयोजन कहां किया गया गया किया है तो यह किया गया आपक ऍभारतथ ने 202 किस आवार्ट में सेफ और वार्टर को बेस्ट छुना गया का रचाएं को कि अटो यह जीता है भारत ने ठीक है निडिक ने रचेहां किस आवार्ड में दस सेफ आ उफ वार्टर को Best Film चुना गया काफे आच्छा कोशन अलसे की यह फिल्म आ तो यह भी कौन है भारत है तो यह बहुत अच्छे कोशन तो पूरे 6 महिने के और जो हिट कोश्चन तो मैंने वह कवर किये और अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो मुझे बताएगा मैं और भी बिना दूंगा ठीक है लेकिन आपके एक्जाम के लिए यह बहुत ही अच्छी वीडियो है तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आए तो प्लिस लाइक एंड शेयर थैंक्यू